क्या आप जानते हैं कि maryam Nawaz के ससुर अल्लाह के वली थे? Triple One Brigade के सबसे खूबसूरत Captain Muhammad Safdar Awan जब नवाज शरीफ के बतौर एडीसी प्राइम मिनिस्टर हाउस में रहते थे तो वहाँ उनका 16 साल की maryam Nawaz से इंटरेक्शन कैसे हुआ था? दोनों की शादी किन हालात में हुई और इस सारे वाक़े की हकीकत क्या थी? maryam Nawaz को आर्मी मेडिकल कॉलेज से क्यों ड्रॉप आउट होना पड़ा? सियासत में आने से पहले maryam Nawaz क्या कुछ करती रही? क्या वाकई maryam Nawaz अपने बेटे जुनैद सफदर और आयशा सैफ की तलाक की वजह थी? maryam Nawaz की मलकियत में कितनी फैक्ट्रियां, मिल्स और कारखाने हैं और वो असल में कितनी अमीर हैं? maryam Nawaz का Gawalmandi से वजारत आला तक का मुकम्मल सफ़र आज की एक्सक्लूसिव वीडियो में आप दोस्तों के साथ शेयर किया जाएगा। आप देख रहे हैं Election Box और मैं हूं किंजा फरमान। मेरे इंस्टा अकाउंट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So let's begin. Maryam Nawaz के परदादा मियां मोहम्मद रमज़ान के सात बेटे थे। आज़ादी के बाद सातों भाई मियां मोहम्मद शफ़ी, मियां अब्दुल अजीज़, मियां बरकत अली, मियां मोहम्मद शरीफ, मियां मिराजुद्दीन, मियां मोहम्मद बशीर और मियां सिराजुद्दीन लाहौर आकर रहने लगे। यहाँ उनका चौक दालगरा में एक छोटा सा स्टील पिघलाने वाला कारखाना था। याद रहे कि शरीफ फैमिली के मुखालिफिन उन्हें आज भी लोहार कहते हैं। मियां मोहम्मद शरीफ maryam Nawaz के दादा थे। maryam Nawaz के दो चचा और एक फुफो हैं, जिनके नाम मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ, मियां अब्बास शरीफ और कौसर शरीफ हैं। maryam Nawaz को ये एजाज़ हासिल है कि उनके वालिद, वालिदा और दोनों चचा कौमी असम्बली के मेंबर बन चुके हैं। नवाज शरीफ तीन मरतबा जबकि शहबाज शरीफ 2024 के इलेक्शन के बाद दूसरी मरतबा प्राइम मिनिस्टर बनने जा रहे हैं। maryam Nawaz की वालिदा कुलसूम नवाज को ये एजाज़ हासिल है कि वो तीन मरतबा पाकिस्तान की खातून अव्वल रहीं। maryam Nawaz के नाना का नाम डॉक्टर हफीज़ुल्लाह भट्ट था, जो अंदरून लाहौर के इलाके मिस्री शाह के रहने वाले थे। हमारे नाजरीन के लिए ये बात दिलचस्पी से खाली ना होगी कि maryam Nawaz की वालिदा रुस्तम हिंद और वर्ल्ड चैम्पियन गुलाम मोहम्मद बख्श अलमारूफ गामा पहलवान की सगी नवासी थी। maryam Nawaz 28 अक्टूबर को अपनी बर्थडे मनाती हैं। वो 1973 में लाहौर में पैदा हुई और उनकी उम्र इस वक्त इक्यावन साल है। उन्होंने अपनी इब्तदाई तालीम गढ़ी शाहू लाहौर के convent of Jesus and Mary school से हासिल की। नवाज शरीफ की सियासी जानशीन maryam Nawaz को डॉक्टर बनने का शौक था। वो पहले आर्मी मेडिकल कॉलेज रावलपिंडी में ज़ेर तालीम रही। ऐसा बताया जाता है कि आर्मी मेडिकल कॉलेज डिसिप्लिन्ड माहौल maryam Nawaz को रास ना आ सका। एक मौका पर maryam Nawaz को पास करवाने के लिए कर्नल साहब पर प्रेशर डाला गया, लेकिन उन्होंने साफ इनकार कर दिया। बाद वो कुछ अरसे तक लाहौर के किंग एडवर्ड्स मेडिकल कॉलेज से एमबीबीएस की स्टडीज़ करती रहीं, ताहम उन्होंने अपनी डिग्री मुकम्मल नहीं की। maryam Nawaz ने अपने नॉमिनेशन पेपर्स में लिखा कि उन्होंने पंजाब यूनिवर्सिटी से इंग्लिश लिटरेचर में मास्टर्स किया हुआ है।
आप इस फोटोग्राफ में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के पीछे नौजवान कप्तान Muhammad Safdar Awan को देख सकते हैं। नून लीगी मुखालिफीन की ज़ुबानी तो कैप्टन सफदर maryam nawaz को फांस कर उसे इस्तेमाल करता रहा और जब पानी सर से गुजरने लगा तो नवाज शरीफ ने मजबूर होकर अपनी बेटी को सफदर अवान से ब्याहने में आफियत जानी। मियाँ साहब की साहबजादी maryam nawaz और कैप्टन सफदर की लव स्टोरी और शादी के हवाले से कई किस्से कहानियाँ सोशल मीडिया पर सर्कुलेट रही हैं। सियासी पॉइंट्स पर हम इख्तलाफ राय का हक रखते हैं, लेकिन इसका तो बिल्कुल भी हक नहीं रखते कि किसी के बारे में मुगल्लज़ात और उल्टी सीधी बातें करें। वो कहते हैं ना कि दुश्मनी ज़रूर करो लेकिन इखलाक से ना गिरो। जैसे नून लीग वाले इमरान खान की मुबैना नाजायज़ बेटी टीरियन वाइट की तस्वीरें सोशल मीडिया पर पोस्ट करते हुए उसे डेविल ऑफ द सेंचुरी साबित करने के दर पे होते हैं, तो वैसे कप्तान के नाम लेवा maryam nawaz और कैप्टन सफदर की मुबैना लव स्टोरी, गैराज की कहानियाँ, भाग कर शादी और ना जाने क्या कुछ लिखते बोलते रहते हैं। दोस्तों, वाज़ेह रहे कि माजी में राना सनाउल्लाह खान ने maryam nawaz और कुलसूम नवाज़ के बारे में जो तज़हीक आमेज़ जुमले दोहराए थे वो आज भी रिकॉर्ड पर हैं, जिसकी वजह से मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने राना साहब को अपनी पार्टी से किक आउट कर छोड़ा। लेकिन अब वो राना सनाउल्लाह खान maryam nawaz को यस मैडम पुकारते नजर आते हैं। कैप्टन सफदर खुद बताते हैं कि मैं अपनी जवानी में इतना हॉट, इतना खूबसूरत था, इतना खूबसूरत था कि मैं जब भी वर्दी में अपने आबाई शहर मानसरा जाता तो औरतें अपने मकानों की छतों पे चढ़कर मुझे देखा करती थीं और लड़कियों के दिल धक धक करते। कैप्टन सफदर के मुताबिक जब मैं नवाज शरीफ का एडीसी हुआ करता था तो उस वक्त मियाँ साहब की दोनों साहबजादियाँ प्राइम मिनिस्टर हाउस में घूमती फिरती नजर आती थीं। चूँकि मैं एक प्रोफेशनल और ट्रेंड सोल्जर था, यही वजह थी कि मेरा कभी भी उन दोनों बहनों से कोई इंटरेक्शन नहीं हुआ। मैं ऐसी जुर्रत नहीं कर सकता था कि अपने बॉस के ख़ानदान की तरफ आंख उठा कर भी देखूं। नवाज शरीफ ने खुद मेरे वालिद इसहाक मसरूर से हमारे रिश्ते की बात की और फिर नवाज शरीफ की बयालीसवीं सालगिरह के रोज़ 25 दिसंबर 1992 को maryam nawaz की कैप्टन सफदर से शादी तय पाई। शादी के वक्त दुल्हन की उम्र 18 साल थी, जबकि दुल्हा उनसे 10 साल बड़े थे। नवाज शरीफ का दामाद बनते ही कैप्टन सफदर पर सियासत के दरवाजे खुले। मानसहरा के लोग बताते हैं कि कैप्टन Muhammad Safdar Awan के दादा अल्लाह के वली थे। अवान हाशमी नस्ल हैं और हज़रत अली उल मुर्तज़ा की औलाद हैं, ताहम ये लोग गैर सैयद हैं। maryam nawaz के ससुर मोहम्मद इसहाक मसरूर अपने इलाके के जाने पहचाने शायर थे। कम लोग जानते हैं कि 1965 के सदारती इंतखाबात में मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना हज़ारा रीजन के दौरे पर आई तो maryam nawaz की सास हाजरा बीबी फ़ातिमा जिन्ना की पोलिंग एजेंट बनी थी और उस वक्त 2 साल Muhammad Safdar अपनी वालिदा की झोली में थे।
मैं पहले आपको बता चुकी हूँ कि maryam Nawaz ने शादी के बाद अपनी एजुकेशन जारी रखी और उनकी तालीमी काबिलियत मास्टर्स है। लेकिन आपको ये जानकर हैरानगी होगी कि उनकी मरहुमा वालिदा कुलसूम नवाज़ ने भी शादी के बाद पढ़ाई को जारी व सारी रखा था। कम लोग जानते हैं कि बेगम कुलसूम नवाज़ ने फ़िलासफ़ी में मकाला जात लिखे और उन्होंने पीएचडी की। जैसे maryam Nawaz के ससुर मोहम्मद इसहाक मसरूर शायर थे, वैसे maryam Nawaz की वालिदा डॉक्टर कुलसूम नवाज़ भी शायरी किया करती। शायरी और अदब में ज़ौक़ रखने वाली कुलसूम नवाज़ ने जबर और जमहूरियत के नाम से एक किताब भी लिखी। तो दूसरी जानिब maryam Nawaz के मजाजी खुदा Captain Safdar भी एक किताब तहरीर कर चुके हैं जिसका नाम है पर्दा चाक कर दिया। ताहम ये बुक अभी तक पब्लिश नहीं हुई। जैसे हमारे मौजूदा army chief general Syed Asim Munir Ahmed के हवाले से रिपोर्ट किया जाता है कि उनका ख़ानदान हुफ़ाज़ का ख़ानदान मशहूर है। आर्मी चीफ खुद और उनके दो भाई कुरान मजीद फुरकान हमीद के हाफिज़ हैं। तो इसी तरह से शरीफ फैमिली में भी कई लोग हाफिज़ हैं। कम लोग जानते हैं कि maryam Nawaz के वालिद और चचा दीनी मदरसे में पढ़ते रहे। मियाँ नवाज शरीफ के सबसे छोटे भाई मियाँ मोहम्मद अब्बास शरीफ मरहूम हाफिज़ कुरान थे। maryam Nawaz के भतीजे जैद हुसैन भी अपने नाना अब्बास शरीफ की तरह हाफिज़ कुरान हैं। याद रहे कि अब्बास शरीफ की बेटी सायरा अब्बास नवाज शरीफ के साहबजादे हुसैन नवाज की अहलिया है। पाकिस्तानी मीडिया की मानकर चलें तो अब्बास शरीफ के साहबजादों यूसुफ अब्बास और अजीज़ अब्बास के हमजा शहबाज और maryam Nawaz से शदीद नौइयत के इख्तलाफात हैं। maryam Nawaz ने 2011 में सियासत में एंट्री की। सियासत में आने से पहले वो अपनी फैमिली की जानिब से चलाए जाने वाले खैराती इदारों शरीफ ट्रस्ट, शरीफ एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स और शरीफ मेडिकल सिटी की चेयरपर्सन थी। 2013 के जनरल इलेक्शन में कामयाबी के बाद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ तीसरी मरतबा प्राइम मिनिस्टर बने तो उन्होंने अपनी साहबजादी maryam Nawaz को प्राइम मिनिस्टर्स यूथ प्रोग्राम की चेयरपर्सन बनाया। वो सरकारी तकरीबात में अपने वालिद के साथ नजर आती, तब से maryam Nawaz मीडिया में हाईलाइट होना शुरू हुई। maryam Nawaz अपनी जाज़िब नज़र शख्सियत और ख़ूबसूरत लिबास की वजह से भी सुर्खियों में रहती हैं। वो जहाँ भी जाती हैं उनकी आउटफिट्स मौज़ू बहस बनती हैं। maryam Nawaz के कदो कामत की बात करें तो जनाब उनकी हाइट पाँच फुट और पाँच इंच है। आपके इल्म में होगा कि 28 जुलाई 2017 के रोज़ पानामा केस के फैसले के नतीजे में मियाँ Muhammad Nawaz Sharif life time disqualified कर दिए गए और उन्हें प्राइम मिनिस्टरशिप से हाथ धोना पड़े। उनकी छोड़ी हुई नशिस्त पर ज़िमनी इलेक्शन हुए तो maryam Nawaz अपनी वालिदा की इलेक्शन कैंपेन करती नजर आई, क्योंकि कुलसूम नवाज़ उन दिनों लंदन में ज़ेर इलाज थी। कुलसूम नवाज़ इलेक्शन जीत कर एम एन ए तो बन गई, लेकिन उन्हें सांसों ने इतनी मोहलत ना दी कि वो पाकिस्तान आकर हलफ उठा सके। और फिर 11 सितंबर 2018 के रोज़ जब पाकिस्तानी कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की बरसी मना रही थी तो टीवी चैनल्स पर यह ब्रेकिंग न्यूज़ चली कि तीन मरतबा खातून अव्वल रहने वाली मोहतरमा कुलसूम नवाज़ अड़सठ बरस की उम्र में लंदन में इंतकाल कर गई हैं।
Maryam Nawaz 2018 में लाहौर में कौमी असम्बली के हल्का एन ए एक सौ सत्ताईस से इलेक्शन कॉन्टेस्ट करना जा रही थी, लेकिन उनकी सियासत पानामा फैसले की नज़र हो गई और उन्हें अपने पापा के साथ जेल का मेहमान बनना पड़ा। Maryam Nawaz ने 2024 के इंतखाबात में पहली मरतबा लाहौर के हलकों से इलेक्शन लड़ा। वो कौमी और सूबाई असम्बली की नशिस्तों पर कामयाब हुई। आज 24 फरवरी 2024 को जब ये वीडियो रिकॉर्ड की जा रही है तो Maryam Nawaz को पंजाब की चीफ मिनिस्टर नामजद किया जा चुका है और वो आने वाले चंद दिनों में बतौर वज़ीर आला पंजाब अपने ओहदे का हलफ उठाएंगी। याद रहे कि वो पंजाब की अठारहवीं वज़ीर आला होंगी, जबकि वो इस ओहदे पर काम करने वाली पहली खातून वज़ीर आला होंगी। Maryam Nawaz कई फैक्ट्रियों की ओनर या फिर शराकतदार हैं, जिनमें Chaudhry sugar mills, Hamza spinning mills, Mohammad Bakhsh textile mills, Hudaibiya paper mills, Hudaibiya engineering company, Swift energies private limited और फैमिली फ्लोर मिल्स शामिल हैं। Maryam Nawaz के दोनों भाई हसन और हुसैन नवाज बरतानवी शहरी हैं और वो लंदन में बिजनेस करते हैं, जबकि उनकी बहन अस्मा नवाज सियासत और मीडिया से दूर रहती हैं। Maryam Nawaz की बहन अस्मा नवाज की शादी दुबई में मुकीम बिजनेसमैन अली डार से हुई। अस्मा डार के ससुर और नवाज शरीफ के समधी इसहाक डार साबिक एम एन ए, सेनेटर और वफाकी वज़ीर ख़जाना है। Maryam Nawaz की बड़ी बेटी का नाम मेहरुन्निसा है। उसके बाद एक बेटा मोहम्मद जुनैद सफदर और सबसे छोटी बेटी का नाम माहनूर सफदर है। याद रहे कि Captain Safdar और Maryam Nawaz की बड़ी साहबजादी मेहरुन्निसा की शादी अपने वालिदैन की वेडिंग एनिवर्सरी के रोज़ यानी 25 दिसंबर को 2015 में हुई थी, जिसमें भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी खसूसी तौर पर शरीक हुए थे। मेहरुन्निसा की शादी लाहौर के बड़े बिजनेसमैन चौधरी मोहम्मद मुनीर के बेटे राहील मुनीर के साथ हुई। मेहरुन्निसा के ससुर चौधरी मोहम्मद मुनीर पाकिस्तान के बड़े सेठों में शुमार होते हैं, जो फ्लैटीज होटल समेत एक बड़ी तामीराती कंपनी के मालिक हैं। Captain Safdar के दामाद राहील मुनीर ख़ानदानी बिजनेस संभालते हैं और वो इत्तेहाद ग्रुप के सीईओ हैं। Maryam Nawaz के बेटे मोहम्मद जुनैद सफदर की शादी साबिक चेयरमैन नैब सैफुर रहमान की बेटी आयशा सैफ के साथ हुई, जिसकी तस्वीर आप सोशल मीडिया पर देख चुके होंगे। जब Captain Safdar से पूछा गया कि आपके बेटे की शादी पर करोड़ों रुपए खर्च हुए और बहुत ज़्यादा फजूल खर्ची की गई, तो उनका जवाब था, हम सूफिया की औलाद हैं, हमारे लाखों मुरीद हैं, घर में रोज़ ऐसा लंगर होता है जैसा जुनैद सफदर की शादी पर हुआ। वाज़ेह रहे कि Maryam Nawaz के बेटे की शादी ना चल सकी और दोनों के माबैन अलहदगी हो गई। आयशा सैफ के मुताबिक उनकी शादी की नाकामी के पसे पर्दा उनकी सास Maryam Nawaz थी।
Maryam Nawaz की मुख्तलिफ सियासी लोगों के साथ रिश्तेदारियां भी हैं। मानसेहरा से साबिक एम एन ए Muhammad Sajjad Awan उनके देवर हैं, जबकि मियाँ मोहसिन लतीफ़, बिलाल यासीन भट्ट, चौधरी आबिद शेर अली भी उनके रिश्तेदार हैं। शरीफ फैमिली के बदतरीन मुखालिफ समझे जाने वाले चौधरी परवेज़ इलाही के मुताबिक ये तमाम शरीफ ज़ादे और उनकी औलादें सुर लगाने के बहुत माहिर हैं। आपने सुर लगाने के बहुत रील तो सुनी होगी जिसमें उन्होंने अपनी गायकी की तारीफ़ करते हुए कहा था कि मैं जवानी में जब कभी गुनगुनाता तो मेरी और मोहम्मद रफ़ी की आवाज़ में फ़र्क करना मुश्किल हो जाता था। दोस्तों, आपने छोटे मियाँ शहबाज शरीफ को कराची में अकेले ना जाना हमें छोड़ के गा कर मेहदी हसन को टक्कर देते देखा सुना होगा। Maryam Nawaz भी गाने में मलिका रखती हैं और आपने उन्हें अपने बेटे की शादी में गाते सुना होगा, जबकि जुनैद सफदर भी सुरों के पक्के हैं। दोस्तों, मैं इस वीडियो का इख्तिताम लाइटर नोट में करते हुए आपको Maryam Nawaz के शोहर Captain Safdar का एक लतीफ़ा सुनाती चलूँ। एक मौका पर जनरल कमर जावेद बाजवा से सहाफ़ियों ने पूछा, सर हमने सुना है कि command and staff college Quetta में Captain Safdar आपका स्टूडेंट था। जनरल बाजवा बोले, हाँ, वो मेरे पास आठ महीने पढ़ता रहा है। तब सहाफ़ियों ने पूछा, अगर Captain Safdar सर्विस ना छोड़ते तो क्या होते? जनरल बाजवा ने जवाब दिया, क्या होना था, बेचारा मेजर रिटायर्ड होता, ज़्यादा से ज़्यादा कर्नल रिटायर्ड हो जाता। जब इस सारी कन्वर्सेशन पर किसी जर्नलिस्ट ने Captain Safdar से राय ली तो वो कहने लगे, जिनके उस्ताद नालायक हों तो शागिर्द भी नालायक ही निकलेंगे। मैं उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आप Maryam Nawaz के दादा मियाँ मोहम्मद शरीफ की बायोग्राफी जानना चाहते हैं तो यहाँ ऊपर क्लिक करें। मियाँ शहबाज शरीफ की लाइफ स्टोरी के लिए यहाँ नीचे और Captain Muhammad Safdar Awan के फैक्ट्स आपको यहाँ मिलेंगे। वीडियो को लाइक शेयर करें, Election Box सब्सक्राइब कर लें और हमारी वीडियोस देखते रहें। अल्लाह हाफिज़ और नासिर।